Scikit-learn को यूज़ करते हुए जो कोडिंग टेक्निक्स हम यूज़ करते हैं फॉर machine learning एल्गोरिथम्स और किस तरीके से उनको यूज़ करते हैं to develop a model, build a model, model को सेव कैसे किया जाता है और यूज़ कैसे किया जाता है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। लीनियर रिग्रेशन को एज एन एग्जांपल देखेंगे हम, ताकि हमें कोडिंग की समझ बूझ आ जाए एक दफ़ा, फिर हम आहिस्ता आहिस्ता आगे चलें। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। यहाँ पे पहला जो कोड है मैं यहाँ पे लिखता हूँ नंबर 9 बेसिक मॉडल कोडिंग के नाम से ये मैं सेव करता हूँ अपनी notebook, because we going to use this for an example. ठीक है, सो जब भी आप कहीं पे फंसे होंगे तो आपने ये मॉडल नोटबुक ले लेनी है। sk learn के अंदर मॉडल नोटबुक है ये, राइट। सबसे पहला काम ये होता है कि जब भी आपने कोई काम करना है, इंपोर्ट करें लाइब्रेरीज को। Pandas as PD, import numpy as NP, then हमारे पास मैटप्लॉटलिब एंड सीबॉर्न, मैं इनको ज़रूर करता हूँ क्योंकि आपको नहीं पता आपने कब कोडिंग के अंदर ग्राफ बनाने स्टार्ट कर देने हैं। देन आपने क्या करना है, अगला काम आपका होगा for sure from S K learn, S K learn आपने डॉट मॉडल सिलेक्शन में जाके, ठीक है, आपने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करना है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि Machine Learning के अंदर आप कुछ डेटा रख लेते हैं और कुछ डेटा को आगे लेके जाते हैं। ठीक है, 80-20 का रूल जो मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया, उसके लिए ये वाला ट्रेन टेस्ट स्प्लिट का जो फंक्शन है वो यूज़ होगा। ठीक है, फिर हम from S K learn dot pre processing, अब प्री प्रोसेसिंग के कई चीज़ें इंपोर्ट करेंगे, ठीक है, जिसमें से सबसे पहली चीज़ है स्केलर्स। स्टैंडर्ड स्केलर हम ले आएंगे, ठीक है, यूजुअली यही यूज़ होता है। फिर लेबल इनकोडर ज़्यादा मेरा फेवरेट है तो लेबल इनकोडर मैंने बुला लिया। अब इसके अलावा आपके पास और भी काफ़ी चीज़ें होंगी which you can use, but for now हम यही यहाँ पे लेके आते हैं, दो, अ, जो हमारे स्केलर्स और इनकोडर आ गया। ठीक है, फिर इसके बाद अगला काम क्या होगा, हमारे <clears throat> रिग्रेशन का जो एल्गोरिथम है, from S K learn dot linear model, और फिर आप इंपोर्ट करेंगे लीनियर रिग्रेशन को। ठीक है, ये हमने इंपोर्ट कर लिया। अब <clears throat> होगा क्या, इसको मैं रन करता हूँ, ये मेरे पास मॉडल आ गया। नाउ वी विल सी कि हमारे पास डेटा कौन सा है। इंपोर्ट द डेटा, अगला स्टेप होगा इंपोर्ट द डेटा, और डेटा के लिए आप कोई भी डेटा ले सकते हैं। मैं कहता हूँ S N S dot load data set, tips का डेटा ले लेते हैं, ठीक है, which looks like this. Import कर लिया डेटा को, ठीक है। अब इससे भी अगला काम क्या होगा, अपना फीचर्स और लेबल सेपरेट करना, ठीक है, separate the features एंड द टारगेट भी उसे बोलते हैं, स्लैश लेबल्स भी बोलते हैं, ठीक है। फीचर्स को हम शो डिनोट करते हैं एक्स के साथ, फीचर्स को डिनोट करते हैं कैपिटल एक्स के साथ, और टारगेट्स को डिनोट करते हैं स्मॉलर वाई के साथ। तो हमने क्या करना है, बेसिकली अपना यहाँ से कॉलम सेलेक्ट करना है जो हमारा एक्स है और जो वाई है, ठीक है। और यूजुअली एक्स जो है ये मल्टीपल कॉलम्स होते हैं, but for now we will see कि हमारी रिग्रेशन प्रॉब्लम क्या है। रिग्रेशन होती है कि आप एक न्यूमेरिक वेरिएबल की बेस पे दूसरे न्यूमेरिक वेरिएबल को प्रिडिक्ट करते हैं, यानी कि टोटल बिल एक डिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और टिप जो है इस पे डिपेंडेंट है। तो एक्स हम रख लेंगे टोटल बिल, डीएफ के अंदर टोटल बिल में रख लेता हूँ, ठीक है। और वाई हम रख लेंगे, क्या रखेंगे जनाब, टिप, राइट। क्यों हम ये कर रहे हैं काम, क्योंकि हम टोटल बिल की बेस पे टिप को प्रेडिक्ट करेंगे। तो ये लीनियर रिग्रेशन हमारे पास होगी, सिंपल लीनियर रिग्रेशन जिसे बोलते हैं। हमने एक्स वाई कर लिया, अब हम क्या करेंगे, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करेंगे डेटा को, train test split the data. क्या होगा, जो एक्स है ना हमारे पास और वाई है, इसको हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करेंगे। हमारे पास चार चीज़ें होंगी, यानी कि एक्स के दो हिस्से कर लिए, ट्रेन एंड टेस्ट, वाई के भी दो हिस्से कर लिए, ट्रेन एंड टेस्ट। फिर हमने एक कमांड यूज़ की train test split, which is given here, जो हमने इंपोर्ट किया था स्टार्ट में, चेक करें ये वाला, ठीक है। और हमने एक्स और वाई को ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, यानी कि एक्स और वाई दोनों यहाँ पे दे दिए। टेस्ट साइज पॉइंट टू रखा, यानी कि बीस फीसद टेस्ट साइज है, टोटल एक है, जो यहाँ पे पॉइंट टू आ गया, पीछे बचा पॉइंट एट, तो ये हमारे पास ट्रेन साइज हो जाएगा। आप यहाँ पे टेस्ट साइज की बजाय ट्रेन साइज भी लिख सकते हैं, train size is equal to point eight. तो एटी ट्वेंटी की रेशो पे हमने ये काम कर लिया। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया, हमने एटी ट्वेंटी की रेशो पे ये काम कर लिया, राइट। ओके, सो अब मैं इसको रन करता हूँ, ये भी हमारे पास रन हो गया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो गया डेटा, राइट जी, यहाँ तक हो गया। अब हमने क्या करना है, हमने pre process the data, pre process the data. अच्छा, दो तरीके कार होते हैं, आप pre process train test split से पहले भी कर सकते हैं और उसके बाद भी। मैं यूजुअली क्या करता हूँ, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट से पहले भी कर सकता हूँ या बाद में, लेकिन मैं बाद में इसको प्रेफर करता हूँ। रीज़न क्या है, जो ट्रेन वाला डेटा होगा उसको हम जैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे टेस्ट वाले को भी कर लेंगे। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे स्केलर अपना लाता हूँ, स्केलर इज इक्वल टू, हमने कौन सा लिया हुआ है, स्टैंडर्ड स्केलर, ये हमारे पास स्केलर आ गया। अब हमने एक्स ट्रेन पे भी लगाना है इसको, स्केलर फिट ट्रांसफॉर्म हो गया, और एक्स टेस्ट पे भी लगाना है, ठीक है। अब मैं इसको रन कर रहा हूँ, ये मुझे एरर दे रहा है, और एरर क्या आ रही है अगर आप गौर करें, reshape your data either using this और सिंगल फीचर और एरे शेप। आपने हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि जब भी आपने एक्स की वैल्यू लिखनी है ना, इसको डबल ब्रैकेट्स में लिखना है, समथिंग लाइक दिस। मैं आपको बताता हूँ, इस साइड पे भी डबल, इस साइड पे भी डबल। दिस शोज के ये डबल डायमेंशन डेटा, यानी कि टू डी अरे होनी चाहिए आपके एक्स में। वाई सिंगल भी हो सकता है, लेकिन एक्स हमेशा टू डी होना चाहिए। यही एरर थी जो यहाँ पे मुझे आ रही थी, ठीक है। And usually it happens with everybody, तो वो मैंने कर लिया, अब एवरीथिंग इज फाइन। आपका एक्स हमेशा डबल डायमेंशन होना चाहिए, एक्स हमेशा डबल डायमेंशन होना चाहिए, राइट। ये मैंने जनाब अपना X train and X test दोनों को स्केल कर दिया स्टैंडर्ड स्केलर के साथ, यानी कि जो एक्स की वैल्यू थी ना मेरी टोटल बिल की, इसको मैंने स्केल कर दिया स्टैंडर्ड स्केलर जो हमने कल यूज़ किया था। अगर आप उसको देखना चाहें you can also print that, मैं सिर्फ आपको एक झलक दिखा देता हूँ। इट लुक्स लाइक दिस, यानी कि सेंटर इसका ज़ीरो है और उसके इर्द गिर्द वैल्यूज़ आ गई हैं। सो मैं यहाँ पे इसको स्केल कर रहा हूँ और सभी को दोबारा से एक दफ़ा रन कर लेता हूँ। प्री प्रोसेस द डेटा आ गया। अगर आप इस डेटा को इस ट्रेन टेस्ट स्प्लिट से पहले प्री प्रोसेस करना चाहते हैं तो आप कुछ इस तरीके से यूज करेंगे। आप यहाँ पे लिखने के बाद x इज इक्वल टू, यहाँ पे आप पूरे का पूरा स्केलर यूज कर लेंगे, यानी कि scaler dot fit transform x, ठीक है। तो अगर आप पहले करना चाहते हैं तो सिर्फ ये चलेगा, अगर बाद में फीचर को करना है तो आप इस तरीके से स्केल कर लेंगे। सो मैंने बाद में किया है तो इस वजह से मुझे दोनों को ट्रेन और टेस्ट दोनों को करना पड़ा स्केल, ठीक है जी। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अगला काम है build the model. Build the model हमने क्या करना है, यहाँ पे अब मॉडल बुलाना है। मॉडल इज इक्वल टू, हमने पहले से लीनियर रिग्रेशन को कॉल की हुई है, ये वाले मॉडल को ये हमने बोला कि आ जाओ भाई, यहाँ पे आ जाओ, लीनियर रिग्रेशन साहब वो आ गए, मॉडल आ गया यहाँ पे। अब आप क्या करेंगे, मॉडल को फिट करेंगे। फिट आपने किस पे करना है, ट्रेनिंग डेटा पे। फिट का मतलब है कि मॉडल ट्रेनिंग। आप याद करें एग्जाम्पल्स में मैंने स्टार्ट में बताया था कि आप डेटा देते हैं एल्गोरिथम को, फिर वो उस डेटा को समझता है, पैटर्न सीखता है। ये पैटर्न सिखाने के लिए आप डॉट फिट की कमांड लगा रहे हैं, यानी कि आप मॉडल को कहते हैं कि भाई ये लो पकड़ो डेटा विद लेबल्स, यानी कि डेटा प्लस लेबल्स, जिसको सुपरवाइज लर्निंग, जिसकी एग्जांपल मैंने स्टार्ट में आपको दी थी। डेटा प्लस लेबल्स दे के आप मॉडल को कहते हैं लो पकड़ो सीखो। अब डेटा साहब सीख रहे हैं, मॉडल डॉट फिट में डेटा सीख रहा है। मैं जैसे ही इसको <coughs> रन करूंगा like this, you will see कि ये फ़ौरन फ़ौरन रन हो गया। अब अक्सर औक़ात अगर डेटा बहुत बड़ा है तो ये अच्छा खासा टाइम ले लेता है, लेकिन इसने रन, रन करके यहाँ से सीख लिया कि लीनियर रिग्रेशन के अंदर मैंने ये चीज़ें सीख ली हैं, ठीक है। अब मॉडल हो गया आपका बिल्ड, यानी कि मॉडल कॉल भी कर लिया आपने और ट्रेन भी कर लिया। आप इसको दो हिस्सों में भी डिवाइड कर सकते हैं, कॉल द मॉडल और कॉल द मॉडल, इसको आप नेक्स्ट कह सकते हैं ट्रेन द मॉडल, और ट्रेन द मॉडल के बाद यहाँ पे आप लगा सकते हैं फिट, ठीक है। हमने कॉल किया मॉडल को, ट्रेन किया, अब इसके बाद चलेगी prediction, predict the model, predict the values, बल्कि इसको बोलते हैं प्रेडिक्शन। प्रेडिक्शन के लिए आप क्या करेंगे, आपके पास जो एक्स टेस्ट की वैल्यू बची है, याद करें कि आपने 80% डेटा ट्रेनिंग के लिए दिया है, 20% टेस्ट के लिए। सो ट्रेनिंग वाला तो आपने दे दिया, अब आपने टेस्ट वाला देना है और चेक करना है कि ये मॉडल कैसे सवालों के जवाब देता है, और आपके पास जवाबात पहले से मौजूद हैं, आपने नॉन वैल्यूज़ के साथ इसकी प्रेडिक्शन को कंपेयर कर लेना है। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, वाई अंडरस्कोर प्रेडिक्ट की बेस पे हमने बना लिया ऑब्जेक्ट और मॉडल डॉट प्रेडिक्ट किया हमने, तो ये यहाँ पे जनाब एक्स टेस्ट को हमने प्रेडिक्ट कर लिया, एंड हियर यू गो, आपका मॉडल प्रेडिक्ट हो गया। अब आप अगर गौर करें तो वाई अंडरस्कोर प्रेडिक्ट जो है ये वाली वैल्यूज़ हैं, और अगर मैं यहाँ पे वाई अंडरस्कोर टेस्ट लिखूं तो ये वाली वैल्यूज़ हैं हमारे पास 1.68, 5.07, सो ऑन सो फोर्थ, और ये हमारे पास कुछ इस तरीके से है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने क्या किया है अभी तक, हमने डेटा दिया है टोटल बिल का और उसकी बेस पे टिप को प्रिडिक्ट करना चाहा है, राइट। अब अगर आप गौर करें, जब हमने मॉडल को ट्रेन कर लिया यहां तक <coughs> यहां तक, तो हम एक और काम कर सकते हैं, मॉडल की बेस पे डॉट प्रिडिक्ट लिखेंगे और कोई भी एक वैल्यू देंगे। मैं यहां पे वैल्यू देता हूं, से फॉर एग्जांपल अगर किसी ने पंद्रह डॉलर किसी का बिल बना है तो ये मुझे टिप उठा के दे देगा कि इसकी टिप इतनी बनी होगी, लेकिन ये तो मुझे एरर दे रहा है, और एरर क्या दे रहा है कि आपकी एक्सपेक्टेड टू डायमेंशनल एरे है और आपने वन डायमेंशन दी है। सेम वही चीज़ कि यहाँ पे भी आपने टू डायमेंशनल एरे देनी है।
लें जनाब, आप अगर पंद्रह डॉलर बिल बना है तो ये मुझे बता रहा है कि जी सोलह डॉलर आपकी जो टिप बनती है, जो ठीक नहीं है, I know that. मैं यहाँ पे तीस लिखता हूँ तो ये कह रहा हूँ उनतीस बनती है। सो कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे, और उस गड़बड़ को चेक करते हैं कि कहाँ पे गड़बड़ आ रही है। अगर आप गौर करें तो हमारे पास टोटल बिल यहाँ पे है, टिप यहाँ पे है, ठीक है, और हमने यहाँ पे डेटा को स्केल भी किया हुआ है। एट द एंड हमारे पास यहाँ पे प्रेडिक्शन जो है वो गलत आ रही है, लेकिन ये कितनी गलत आ रही है और क्यों गलत आ रही है उसको चेक करने के लिए हम वाई प्रिडिक्ट को अपना जो एक्स टेस्ट है इसके साथ चेक करते हैं, ठीक है, सॉरी वाई टेस्ट है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एवेल्युएट द मॉडल। एवेल्युएट करने के लिए ऑब्वियसली हमें कोई मैट्रिक्स पता होने चाहिए। तो एक मैट्रिक्स है मीन स्क्वायर्ड एरर, दूसरा आर स्क्वायर स्कोर जो लीनियर रिग्रेशन के लिए यूज होता है, ठीक है। हम दोनों को इस तरीके से प्रिंट कर लेते हैं और ये हमें बताता है कि कितना आपका जो वैल्यू का आंसर है वो ठीक है। यहाँ पे 1.015 बता रहा है और ये 0.54 बता रहा है। This is how you start from zero और एंड तक आप मॉडल को ट्रेन करके प्रिडिक्ट करते हैं। अब मैं आपको बारी बारी समझाता हूँ हमने किया क्या है। सबसे पहले लाइब्रेरीज इंपोर्ट करनी है आपने, फिर डेटा साहब ले आना है, वो डेटा आपका हो सकता है, किसी का हो सकता है, ऑनलाइन देखना है ऑनलाइन हो सकता है, any kind of data it could be. समझ आ गई? डेटा के बाद आपने चूज़ कर लेना है कि किन प्रिडिक्टर्स की बेस पे, यानी कि किन इनपुट डेटा की बेस पे मैं क्या प्रिडिक्ट करना चाह रहा हूँ, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया। फिर आपने क्या करना है, train test split the data, आपने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर लेना है डेटा को, ठीक हो गया। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करने के बाद आपके पास यहाँ पे प्री प्रोसेस द डेटा के लिए स्टैंडर्ड स्केलर आपने यूज कर लिया, राइट। अब आपने एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट को किया यहाँ पे, आप चाहें तो वाई ट्रेन और वाई टेस्ट को भी कर सकते हैं, it's totally up to you. For example मैं यहाँ पे वाई ट्रेन और इसके ऊपर स्केलर लगा देता हूँ, ठीक है, और वाई टेस्ट पे भी लगा देता हूँ। लेकिन आपको पता है कि जब हम इनको करेंगे तो हमारे पास रीशेप करना पड़ जाएगा डेटा को। So I can do like this. एक और तरीका है प्री प्रोसेस करने का डेटा को, विच वी कैन डू. यहाँ से इसको मैं कैंसिल करता हूँ और डेटा को डायरेक्टली जब हमने लोड किया है ना, यहीं पे प्री प्रोसेस कर लिया जाए, यानी कि स्केल कर लिया जाए। और बेस्ट वे यही होता है कि आप यहीं पे स्केल फिट ट्रांसफॉर्म लगा के डेटा को स्केल कर लें, ठीक है, और यहीं पे आप इनकोड भी कर लें, यानी कि डेटा लाते ही आप अपना इनकोड भी कर सकते हैं, it's up to you, right. लेकिन प्रॉब्लम ये होगी कि आपको फिर टिप और दूसरी चीज़ों को साथ रखना पड़ेगा, but we will see now. आपने अपना डेटा एक्स वाई में कन्वर्ट कर लिया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर लिया डेटा, ठीक है। फिर डेटा का जो मॉडल है उसको आपने कॉल की, जो आपने मॉडल लगाना है।
उसको ट्रेन किया, डेटा गिवन जो है उस पर, फिर यहाँ पे आप प्रेडिक्ट करते हैं। अब आप चेक करें जो आपकी टिप बन रही है तीस डॉलर पे वो अठारह बन रही है। क्यों? क्योंकि हमने दोनों चीज़ों को स्केल कर लिया। इस टॉपिक पे हम बाद में आएंगे, बट फॉर नाउ प्रेडिक्शन यहाँ पे आपका मॉडल देना स्टार्ट हो गया। यानी कि यहाँ से जो चीज़ें सीखी हैं आप किसी भी अननोन वैल्यू पे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मैं कहता हूँ कि अगर एक कस्टमर आता है होटल में, अस्सी डॉलर बिल बनता है तो टिप कितनी देगा? अड़तालीस, which is not true actually, but this is how we can actually estimate. अब अगर आप देखें प्रेडिक्शन आपके पास है, एवेल्युएशन आपके पास आ गई। आप प्रेडिक्ट करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से मैट्रिक्स के थ्रू एवेल्युएट कर सकते हैं मॉडल, ठीक है। सो अब आप देखें कि आपकी मीन स्क्वायर्ड एरर 77 है और आपके पास आर स्क्वायर पॉइंट फोर नाइन है। एक और चीज़, अगर आप डेटा को प्री प्रोसेस नहीं करना चाहते, स्केल नहीं करना चाहते, इस एक को आप कमेंट आउट कर दें। अब दोबारा से अगर रन करेंगे सभी को, it will run like this, और आप चेक करें कि आपका जो मॉडल है प्रोबेबिलिटी है कि वो अच्छा परफॉर्म करेगा as compare to other thing. And now it make sense. अस्सी डॉलर बिल बने तो नौ डॉलर टिप कोई दे सकता है, पंद्रह डॉलर बिल बने तो कोई बंदा दो डॉलर ही टिप देगा, दस नहीं देगा। So now it make sense. तो ये आपको चूज़ करना है कि डेटा स्केल करना है या नहीं करना। It's you who have to decide, right? This is how we can actually run a model until the end. और उसको सेव करना कैसे है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप सेव द मॉडल, आप अपने मॉडल को सेव कर सकते हैं। सिंपली इंपोर्ट पिकल आपने करना है जो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगा आपके पास जब scikit-learn करेंगे। पिकल डॉट डंप मॉडल का नाम देना है और मॉडल का नाम दे दिया यहाँ पे। ये मॉडल जो हमने कॉल किया, ये जो ट्रेन है उसका हमने नाम सेव कर लिया। डब्ल्यू बी राइटिंग बाइनरीज हम यहाँ पे कर रहे हैं, और अगर आप इसको रन करेंगे तो ये मॉडल आपके पास सेव हो जाएगा। एंड हेयर इट इज़, ये मॉडल डॉट पिकल की फॉर्म सेव होगी, ठीक है। मैं इसे डिलीट करता हूँ यहाँ से। And we can do another thing कि हम यहाँ से एक नया फोल्डर बना लें Machine Learning के अंदर ही सेव्ड मॉडल्स का, ताकि हमारे सारे के सारे मॉडल वहाँ पे सेव हों। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ forward slash saved models slash model dot pickle, ठीक है, मॉडल ज़ीरो वन डॉट पिकल। मैं इसे रन करता हूँ जी, तो जो मैंने मॉडल ट्रेन किया वो मैंने सेव भी कर लिया, यहाँ पे आ गया, राइट। जैसे मेरे पास मॉडल सेव हो गया, now what I can do, I can actually reload this model. मुझे ट्रेन करने की ज़रूरत नहीं है। सो मैं यहाँ पे लोड करता हूँ द मॉडल, और मैंने मॉडल कैसे लोड करना है, सिंपली वही आपने इंपोर्ट पिकल करनी है, And then you can actually load the model, ठीक है। वो कहाँ से करना है, पिकल डॉट लोड, मॉडल कहाँ पे सेव है मेरा, वो यहाँ पे सेव है। उसकी अब रीड बाइनरीज करनी है, पहले राइटिंग बाइनरीज था, अब रीड बाइनरीज करने के बाद ये मेरे पास मॉडल आ गया, इसको मैं नाम दे देता हूँ मॉडल लोड। ये मैंने रन किया, मेरे पास मॉडल आ गया। अब मैं मॉडल लोड से डायरेक्टली प्रिडिक्ट करवा सकता हूँ लाइक दिस। चेक करें, मुझे ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं, जो मेरा सेव्ड मॉडल था वही मैंने चला लिया। So these three things can help you to save a model, save and load a model, right. तो आपके पास एक machine learning मॉडल ट्रेन करने से, प्रिडिक्ट करने से, एवेल्युएट करने से, सेव करने से, लोड करने तक ये सारी नोटबुक आपको बताएगी और इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इसको हम यूज़ करेंगे। But for now I think this is more than enough to learn कि किस तरीके से आपका मॉडल जो है वो बनता है। होपफुली ये एक, अ, गो थ्रू था, सेटअप था, किस तरीके से हम scikit-learn को यूज़ करेंगे to train a machine learning model और उन machine learning मॉडल्स को हम कैसे फ्यूचर में यूटिलाइज़ कर सकते हैं और कैसे आप एक मॉडल को ट्रेन करके लोगों को दे सकते हैं और कैसे ये वाला सेव्ड मॉडल इंशाल्लाह फ्यूचर में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप एप्लीकेशन डिप्लॉय करते हैं वहाँ पे क्यों यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। यही मॉडल उठा के आपने रखना है और इसी से आपकी एप्लीकेशंस चलनी है। This is how you can actually save that model, ठीक है। और इंशाल्लाह फ्यूचर में आप देखेंगे कि हम डिफरेंट एल्गोरिथम्स को सीख के best of the best models को चूज़ किया करेंगे and then you can make an application और सॉफ्टवेयर आउट ऑफ इट। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, नहीं करना तो फिर भी कर दें, आपका क्या जाता है।